नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं कैजुअल टॉक करूँगा। आज कोई सीरियस टॉपिक पे वीडियो नहीं बना रहा हूँ। तो मैं यही कहूँ, आज अपने लिए बहुत ही कैजुअल टॉक कर रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, हम सबकी ज़िंदगी में कुछ टफ टाइम आते हैं। वही ज़िंदगी में टफ और अच्छे टाइम हमेशा आते जाते हैं, कौन सी नहीं बात है। लेकिन कुछ कुछ मोमेंट्स ऐसे होते हैं जो याद बन जाते हैं, जिनको कि शायद आप पूरी ज़िंदगी याद रखते हो और दूसरों को भी बताते हो, क्योंकि वो मोमेंट्स आपको बहुत कुछ सिखा जाते हैं। वो मोमेंट्स में शायद आपने कुछ ऐसा कर दिया जो जिसकी आपको पहले उम्मीद नहीं थी, और जो रिजल्ट आया उसने आपको बहुत प्रभावित किया। आज मैं भी एक ऐसा मोमेंट कैजुअली आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। इस घटना को हुए पच्चीस साल से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन फिर भी मुझे ये अच्छी तरह याद है। और जब भी मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस रहता हूँ, बहुत ज़्यादा मतलब टफ सिचुएशन में रहता हूँ, उसे याद करता हूँ और उसे थोड़ी बहुत हिम्मत मिलती है, क्योंकि तब रियली कुछ ऐसा हुआ था मेरी ज़िंदगी में जो कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो दोस्तों, ये घटना बहुत पहले पुरानी है, बहुत साल बीत गए, जैसे मैंने कहा पच्चीस साल से ज़्यादा बीत चुके हैं इस बात को। मैं अपने स्कूल के दिनों में, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मैं एकदम टॉपर था, एकदम नंबर वन या ऐसा था, नहीं मैं वैसा नहीं था। But better than average student था, अच्छा पढ़ता था और क्लास में टॉप में रैंक आती थी। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ के आसपास हमेशा वैरी करते रहते थे, ऐसा नहीं कि मैं हमेशा फर्स्ट करता रहता था। तो मैं तो ये सिचुएशन है स्टैंडर्ड फाइव की, ठीक है, जब मैं क्लास फाइव का स्टूडेंट था। उन दिनों हमारे स्कूल में जो स्टडी पैटर्न थी, एग्जाम पैटर्न, तीन एग्जाम होते थे, फर्स्ट टर्म, मिडिल टर्म और फाइनल टर्म, और उनका एक कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला था जिसके बेसिस पे वो पास या फेल डिक्लेयर करते थे। तो मुझे कभी उसमें समस्या नहीं हुई। अब मैं क्लास फाइव में हूँ और मेरे सेकंड टर्म एग्जाम दस दिन में स्टार्ट होने वाले हैं। मैंने अच्छी पढ़ाई की है और ऑल ऑफ अ सडन मैं एक दिन फुटबॉल खेल रहा हूँ, बच्चा था मैं, हाफ पैंट पहन के स्कूल जाता था, शॉर्ट्स पहन के स्कूल जाता था। तो अचानक से मैं फुटबॉल खेलते थे गिर गया। सीमेंटेड सरफेस था, अपने हाथ के बल गिरा और मेरा हाथ फ्रैक्चर हो गया, राइट हैंड। अब मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने एक्सरे किया, बोला हाँ भाई तो फ्रैक्चर है, प्लास्टर लगाना पड़े, तुरंत प्लास्टर चढ़ा दिया, बोला कि तीन हफ्ता रहना पड़ेगा इनिशियली, बाद में एक हफ्ता बढ़ा दिया गया था, पर बोला इनिशियली तीन हफ्ता। अब मेरे एग्जाम में बस दस दिन बाकी है, और दस भी क्या, नौ दिन। अब मैं क्या करूँ? एग्जाम आ रहा है, मेरी एक स्टूडेंट के लिए तो एग्जाम वो लोग कैंसिल नहीं करेंगे या पोस्टपोन नहीं करेंगे। मैं बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस हो गया कि यार ये क्या हो रहा है, मैं अब कैसे करूँगा, मतलब मन में तो बहुत तरह के ख्याल आते हैं ना। तो मैं डिप्रेस बहुत था। फिर मैंने सोचा कि यार कुछ अ, माने अब अगर बुरा लिखा है तो बुरा होगा, लेकिन उस सिचुएशन से लड़ना होगा। मेरे पास क्या ऑप्शन है? राइट हैंड में तो फ्रैक्चर पूरा प्लास्टर लगा हुआ, पूरा माने बहुत लंबा प्लास्टर लगा था, मोटा सा, इसका तो इस्तेमाल नहीं कर सकता। लेकिन लेफ्ट हैंड तो काम कर रहा है। लेकिन अब लेफ्ट हैंड से कैसे करूँ, कभी मैंने राइट हैंडेड हूँ ना। फिर मैं बोला चलो कोई बात नहीं, ट्राई करते हैं, जो होगा देखेंगे। बुरा बुरा होने से अच्छा है कि कोशिश करके तो करने के बाद वो हारे। हा, पहले ही हार जाने से अच्छा है कोशिश करके हारे। तो मैंने पेन उठा लिया। आठ दिन बचे थे। पढ़ाई मैंने ठीक ठाक की थी और भी तो मतलब डिप्रेस हो गया था थोड़ा, पढ़ाई इम्पैक्ट हुआ, लेकिन फिर भी मैं प्रैक्टिस करता गया, लिखते गया लिखते गया। एक पेपर लेता था, उसको एग्जाम का जो कूट होता है ना उस पर लगाता था और लेफ्ट हैंड से लिखे जाता था लिखे जाता, जो भी पढ़ रहा हूँ वो लिखे जा रहा था लिखे जा रहा था उस पर। मेरी हैंडराइटिंग में बहुत अच्छी नहीं रही दोस्तों शुरू से, लेकिन और अब की बार लेफ्ट हैंड से कर रहा था तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं कुछ कर पाऊँगा। एग्जाम दिया, रैंक नीचे चली गई, फिर भी मेरा इलेवेंथ रैंक आ गया। मुझे खुशी हुई यार, कहाँ तो मैं एकदम आउट था, मैंने इतनी मेहनत की और इलेवेंथ रैंक ले आया। फाइनली फिर मैं अपने बाउंस बैक किया नेक्स्ट एग्जाम में और ओवरऑल फोर्थ रैंक मेरा आ गया क्लास में। तो हालाँकि मेरे जो रैंक आता था उससे नीचे ही आया, फिर भी मैं खुश था कि इतना ट्रबलसम टाइम में, इतने डिफिकल्ट सिचुएशन में भी मैंने इस हद तक खुद को अ, ले गया। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि अ, मैं इतने माने इतना मुश्किल समय में भी खुद को अ, ले, आगे लेकर गया और पहुँच गया वहाँ तक जहाँ मैं पहुँचना चाहता था। मतलब एग्जैक्टली तो नहीं कहूँगा कि हो गया, बट मैंने क्या बोलूँ, क्या उसका दिया, एग्जाम छूटने से बहुत समस्या हो जाती, लेकिन मैं खुद को कर दिखाया और पहुँच गया। मतलब वो मुसीबत को पार कर गया मैं। वो कठिन समय था। आज भी जब याद आते हैं दोस्तों कुछ ये घटना ना मुझे, जब बहुत ज़्यादा डिप्रेस रहता हूँ, किसी सिचुएशन में फंसा रहता हूँ कि यार सोल्यूशन अपने पास होता है, बस हिम्मत चाहिए होती है थोड़ी। अगर आप हिम्मत दिखाओ तो बड़े से बड़ा हर्डल भी आप क्रॉस कर सकते हो। यही सोच के कभी कभी जब मैं डिप्रेस रहता हूँ ये घटना मेरे दिमाग में आती है तो मैं अच्छा परफॉर्म करता हूँ। यही आपके साथ डिस्कस करना था दोस्तों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। अपना कमेंट्स जरूर लिखें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.